दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे भारत के रक्षा अनुसंधान की और DRDO से बनने वाले महत्वपूर्ण प्रश्नों की इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे और सैन्य बल के लिए जितने भी शस्त्र दिए गए हैं उनके बारे में विशेष चर्चा करेंगे और उनको हम यहाँ पर फोटो के माध्यम से आपको दिखाएंगे भी और बनने वाले जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न हैं जो परीक्षाओं के माध्यम से महत्वपूर्ण होते हैं उन पर भी चर्चा करेंगे। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, हो सकता है अगर आप वीडियो को स्किप करते हैं तो कोई महत्वपूर्ण जानकारी को खो देंगे। तो चलिए वीडियो को प्रारंभ करते हैं। सबसे पहले हमें कुछ महत्वपूर्ण बातें जाननी होंगी। रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन, जिसे हम DRDO कहते हैं, DRDO की स्थापना 1958 में हुई थी, लेकिन उस समय यह अन्य प्रौद्योगिकी संस्थान के साथ जुड़ा हुआ था। मतलब DRDO उस समय स्वतंत्र नहीं था, किसी अन्य प्रौद्योगिकी संस्थान के साथ जुड़कर ये काम कर रहा था। और DRDO की स्थापना ये डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की अध्यक्षता में सन 1958 में हुई थी। आगे इसी क्रम में हमें एक बात और ध्यान रखनी है कि स्वतंत्र रक्षा अनुसंधान एवं विकास विभाग DRDO, देखिए अब DRDO जब स्वतंत्र हो गया, मतलब अन्य प्रौद्योगिकी संस्थान से अलग हो गया, तो इसकी स्थापना सन 1980 में हुई थी। उससे पहले ये अन्य प्रौद्योगिकी संस्थान के साथ कार्य कर रहा था। तो ये भी आपको परीक्षा के माध्यम से ध्यान रखनी है कि 1980 में स्वतंत्र DRDO की स्थापना हुई और 1958 में इसकी प्रारंभिक स्थापना हुई थी। प्रमुख महानिदेशक की बात करें तो इसके प्रमुख महानिदेशक रक्षा मंत्री होते हैं DRDO के, और इसके सलाहकार वैज्ञानिक होते हैं। रक्षा मंत्री जी के सलाहकार वैज्ञानिक होते हैं। इसका मुख्यालय सन 1980 में नई दिल्ली में बनाया गया था। किसका? DRDO का। आगे इसी क्रम में हमें एक जानकारी और ध्यान रखनी है, बात है सन 1983 की, यानी कि जब DRDO स्वतंत्र रूप से बनाया गया था 1980 में, उससे 3 साल बाद की। उसमें इंदिरा गांधी ने समेकित निर्देशित प्रक्षेपास्त्र विकास कार्यक्रम की नींव रखी थी और इसका जो संचालन भार है वो स्वतंत्र रक्षा अनुसंधान एवं विकास विभाग अर्थात DRDO को सौंपा था। किसने सौंपा था? इंदिरा गांधी ने। यहाँ पर प्रक्षेपास्त्र का अर्थ समझ लीजिए, प्रत्येक जो प्रक्षेपास्त्र है ये कई जगह यूज होगा। देखिए, ऐसा अस्त्र जो प्रक्षेप का मार्ग बनाता हुआ शस्त्र को छोड़े तो ऐसा शस्त्र कहलाता है प्रक्षेपास्त्र। अर्थात जो भी मिसाइलें हैं वो अपने मिसाइल के बारूद को इस प्रकार से छोड़ती हैं कि वो एक अर्धवृत्ताकार मार्ग तय करता हुआ भूमि पर गिरता है, तो ऐसे शस्त्र को प्रक्षेपास्त्र कहते हैं। ये भी आपको परीक्षा के माध्यम से ध्यान रखना है। एक डेट और ध्यान रखनी है, सन अठारह सौ चौरासी में रक्षा उत्पाद विभाग और रक्षा आपूर्ति विभाग, इन दोनों को मिलाकर इसे रक्षा उत्पाद एवं आपूर्ति विभाग बना दिया गया था। ये अठारह सौ चौरासी है, लेकिन यहाँ पर आप उन्नीस सौ चौरासी कर लीजिएगा, ये थोड़ा मिसप्रिंट हो गया। ये उन्नीस सौ चौरासी में, ये चार साल ने आपको ध्यान रखनी है, एक उन्नीस सौ अट्ठावन, उन्नीस सौ अस्सी और उन्नीस सौ तिरासी और उन्नीस सौ चौरासी होगा, यहाँ पर ये मिसप्रिंट हो गया। इसमें रक्षा उत्पाद विभाग और रक्षा आपूर्ति विभाग दोनों को मिक्स कर दिया गया था और टोटल एक विभाग बना दिया गया, रक्षा उत्पाद एवं आपूर्ति विभाग। आइए अब हम जो भी हमारे सैनिक बल के लिए शस्त्र दिए जाते हैं उनके बारे में चर्चा करें। तो देखिए, सबसे पहले आपको इमेज में ये हमारा शस्त्र दिख रहा होगा जिसे बोलते हैं पृथ्वी। ये पृथ्वी शस्त्र है। तो आइए इसके बारे में चर्चा करते हैं। पृथ्वी जो है जमीन से जमीन पर मार करने वाला बैलास्टिक प्रक्षेपास्त्र है। प्रक्षेपास्त्र का मैं अर्थ बता चुका हूँ, जो प्रक्षेप मार्ग बनाता हुआ जो है वो लक्ष्य को भेदता है। बैलास्टिक का मतलब समझ लीजिए। बैलास्टिक का अर्थ होता है कि एक बार आप निशाना सेट कर दो, उसके बाद आपको उसके बाद निशाना सेट करने की आवश्यकता नहीं है। बार बार आप मूवमेंट कर सकते हो या बार बार लक्ष्य को भेज सकते हो। एक ही बार में हमें उसका निशाना सेट कर देना होता है, तो इसे बोलते हैं बैलास्टिक प्रक्षेपास्त्र। तो ये ज़मीन से ज़मीन पर मार्ग करता है। इसकी न्यूनतम क्षमता 40 किलोमीटर है और अधिकतम क्षमता 250 किलोमीटर है। अगर आप छोड़ोगे तो कम से कम 40 किलोमीटर पे गिरेगा और अधिकतम कितना, 250 किलोमीटर। अपने अपने इच्छा अनुसार जैसे भी जिस लक्ष्य पर हमें भेजना होता है उस लक्ष्य पर हम इसकी लिमिट सेट कर देते हैं। आगे देखिए, इसका प्रथम परीक्षण फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे में चांदीपुर अंतरिक्ष परीक्षण केंद्र में किया गया था। तो इतनी सारी बातें आपको ध्यान रखनी है। न्यूनतम क्षमता 40 किलोमीटर, अधिकतम क्षमता 250 किलोमीटर। ये ज़मीन से ज़मीन पर मार करता है और इसका जो प्रथम परीक्षण हुआ था 1998 में हुआ था। किसमें? चांदीपुर अंतरिक्ष परीक्षण केंद्र में। आगे इसी क्रम में अग्नि, ये आपको यंत्र दिख रहा होगा, यंत्र नहीं सॉरी प्रक्षेपास्त्र, ये अग्नि है, इसका नाम अग्नि है। ये भी ज़मीन से ज़मीन पर मार करने वाला है, बैलास्टिक प्रक्षेपास्त्र है। इसकी मारक क्षमता 3500 किलोमीटर होती है, साढ़े तीन हज़ार किलोमीटर। और इसका प्रथम सफल परीक्षण 22 मई और 1989 को किया गया था। यह भी आपको परीक्षा के माध्यम से ध्यान रखना है। आगे इसी क्रम में ये है हमारा अगला प्रक्षेपास्त्र, नाम है इसका नाग। नाग में बात करें, ये भी जमीन से जमीन पर मार करने वाला है। टैंक रोधी निर्देशित प्रक्षेपास्त्र है, यानी ये टैंक से नहीं जुड़ा होता है, सीधे स्वतंत्र रूप से होता है। मारक क्षमता 4 किलोमीटर होती है और इसका प्रथम सफल परीक्षण नवंबर 1990 में किया गया था। और इसको एक नाम से जानते हैं, दागो और भूल जाओ। एक बार आप इसे निशाना सेट कर दोगे, उसके बाद ये बार-बार उसी निशाने पर जाता रहेगा, दागो और भूल जाओ, इसलिए इसे इस नाम से भी जानते हैं। तो प्रश्न ये बनता है कि दागो और भूल जाओ किस यंत्र को या सॉरी किस प्रक्षेपास्त्र को कहते हैं, तो किसको कहते हैं? नाग को कहते हैं। आगे इसी क्रम में धनुष, ये हमारा अगला प्रक्षेपास्त्र है, अगला सैनिक शस्त्र है धनुष। धनुष को आप देख लीजिए, ये जमीन से जमीन पर मार करने वाला है और पृथ्वी प्रक्षेपास्त्र का नौसैनिक रूपांतरण है। मतलब जो पृथ्वी हमने अभी पढ़ा था, पृथ्वी शस्त्र जो था उसका नौसैनिक रूपांतरण है, उसको थोड़ा सा उसमें सुधार किया गया और अगला बना लिया गया जिसका नाम है धनुष। मारक क्षमता 150 किलोमीटर है और ये 500 किलोमीटर आयुध प्रक्षेपित किया जा सकता है, मतलब सॉरी किलोमीटर नहीं किलोग्राम, यानी इसमें 500 किलोग्राम जो ईंधन है, बारूद है, उसे इसके अंदर रखा जा सकता है ताकि ये बड़ा विस्फोट कर पाए। अगला है T ninety S Bhishma tank. तो इसको आप बहुत ध्यान से देख लीजिए, T ninety S Bhishma tank, इसका निर्माण चेन्नई के समीप आवडी टैंक कारखाने में हुआ था। ठीक है, चेन्नई के समीप है एक आवडी टैंक, इस कारखाने में इसका निर्माण हुआ था T ninety S Bhishma tank का। मारक क्षमता की बात करें तो ये चार किलोमीटर तक मार करता है और यह दुश्मन से बचने की क्षमता रखता है। जमीन में बिछाई गई बारूदी सुरंगों से भी अपनी रक्षा करने की क्षमता रखता है। मतलब इसमें ऐसे इंडिकेटर्स लगे होते हैं जो हमें बता देते हैं कि आगे बारूद की लाइन बिछी हुई है। ये सारी बातों की जानकारी ये हमारा T ninety S Bhishma tank देता है। आगे हम बात करें त्रिशूल की। ये जो प्रोजेक्ट है हमारा, ये जो प्रक्षेपास्त्र है, प्रक्षेपास्त्र, इसका नाम त्रिशूल है और ये हवा से हवा में मार करने वाला है। ये केवल हवा से हवा में ही मार करता है। मारक क्षमता है 500 मीटर से 900 मीटर तक, इतनी मार करने वाला है, मतलब पास की मार करने वाला ये जो है त्रिशूल प्रक्षेपास्त्र है। आगे इसी क्रम में देखिए आकाश, इस शस्त्र का नाम है आकाश। ये जमीन से हवा में मार करने वाला है, नीचे से ऊपर की ओर छोड़ा जाता है। मारक क्षमता 25 किलोमीटर तक है और भारत का पहला ऐसा प्रक्षेपास्त्र है या प्रक्षेपास्त्र है, ये थोड़ा गलत टाइप हो गया है, जिसके प्रणोदक में राजमेट सिद्धांतों का प्रयोग किया गया। एक राजमेट सिद्धांत है, अब हम सिद्धांत पर यहाँ पर चर्चा नहीं करेंगे। तो ये भारत का पहला ऐसा प्रक्षेपास्त्र है। इसकी तुलना अमेरिकी पैट्रियाट मिसाइल से की जा सकती है। किसकी? आकाश की, क्योंकि ये अमेरिका में पैट्रियाट मिसाइल है वो इसी प्रकार की है जैसा कि हमारा ये आकाश जो है प्रक्षेपास्त्र है। इसे मोबाइल लॉन्चर से छोड़ा जा सकता है। ये नॉर्मली मोबाइल से भी छोड़ा जा सकता है, परंतु हर कोई नहीं छोड़ेगा, जिसके पास इसका कोड होगा वही छोड़ सकता है इसे। तो ये थी हमारी आकाश की बात। ये है हमारी अगले प्रक्षेपास्त्र या अगला सैनिक शस्त्र सागरिका। ये देखो सागरिका नाम है तो ये जाहिर सी बात है सागर में चलती है, अर्थात यह जल से जल में वार करती है। इसका प्रथम प्रशिक्षण जो हुआ था समुद्र के भीतर फरवरी 2008 में हुआ था और इसे DRDO द्वारा तैयार किया गया था। नाम है इसका सागरिका। देखिए सागर से ही महसूस हो रहा है कि जल से जल में वार करने वाला है।
अगला है अस्त्र। ये जो आपको अगला शस्त्र दिख रहा है या प्रक्षेपास्त्र दिख रहा है, इसका नाम है हमारा अस्त्र। तो देखिए ये भी हवा से हवा में वार करता है और भारत का प्रथम ये जो शस्त्र था वो भारत का पहला बनाया गया शस्त्र था जो कि हवा से हवा में मार करने वाला है। और इसमें स्वदेशी तकनीक इस्तेमाल की गई थी, स्वदेशी तकनीक से बना था, हमारे भारत की तकनीक से ही बना था। मारक क्षमता की बात करें तो 10 किलोमीटर से 20 किलोमीटर तक ये निशाने को साध सकता है या लक्ष्य को भेज सकता है। आगे इसी क्रम में अगला हमारा जो सैनिक शस्त्र है वो है प्रद्युम्न। प्रद्युम्न नाम है इसका। हवा में बहुत कम दूरी पर मार करने वाला है। ये हवा में बहुत कम दूरी पर पास के निशाने को टारगेट करता है। ये भारत में निर्मित है और प्रथम सफल परीक्षण इसका दिसंबर 2007 में किया गया था। लड़ाकू विमानों में इसका यूज होता है और पास के जो भी लक्ष्य हैं उनको भेदने में इसका कार्य होता है। नाम है इसका प्रद्युम्न। आगे इसी क्रम में अगला है हमारा तेजस। तो तेजस देखिए क्या है। तेजस का पहले आप फोटो देख लीजिए। ये हमारा तेजस लड़ाकू विमान है, बहुत सुंदर विमान है। इसकी बात करें, ये स्वदेशी निर्मित हल्का लड़ाकू विमान है। इसमें अभी जी आई 404 का इंजन लगा हुआ है, ये भी आपको ध्यान रखना है, जिसे भविष्य में कावेरी इंजन द्वारा हटाया जाएगा। और इसकी उड़ान 600 किलोमीटर प्रति घंटा है और ज़मीन, हवा, समुद्र सभी में ये मार कर सकता है। ज़मीन पर भी, हवा में भी और समुद्र पे भी। नाम है इसका तेजस। एक बार फिर से देख लीजिए। आगे इसी क्रम में अगले की बात करते हैं, यह है ब्रह्मोस। तो ब्रह्मोस से नाम से ही फील हो रहा है जैसे ब्रह्मास्त्र की बात कर रहे हैं, तो हाँ ये बिल्कुल ब्रह्मास्त्र ही है, क्योंकि यह वायु, जल, स्थल तीनों में मार करने वाला है। इसका निर्माण भारत और रूस द्वारा मिलकर किया गया था और प्रथम सफल परीक्षण इसका 2001 में हुआ था। तीसरा सफल परीक्षण 2003 में हुआ और वायु, जल, स्थल तीनों जगह पर इसका प्रशिक्षण किया गया था और तीनों जगह पर यह सफल हुआ था, लक्ष्य साधने में बिल्कुल सफल हुआ। मारक क्षमता की बात करें तो 290 किलोमीटर है, लेकिन वर्तमान में मारक क्षमता इसकी 400 किलोमीटर कर दी गई है, अर्थात 400 किलोमीटर तक ये लक्ष्य को भेज सकता है। इसमें सामग्री की बात करें, अर्थात इसमें जो बारूद है वो 300 किलो, किलोग्राम, ये किलोमीटर गलत लिख गया है, किलोग्राम तक इसमें जो है बारूद रखा जा सकता है, जिसके कारण बड़ा विस्फोट कर पाए। आगे इसी क्रम में देखते हैं तो आपने देखा अभी ब्रह्मास्त्र, एक बार फिर से देख लीजिए, ये हमारे ब्रह्मास्त्र ही हैं। तो इतने इतने खतरनाक शस्त्र हमारे सैनिक के पास हैं, सैनिक बल के पास हैं। तो वीडियो अच्छी लग रही हो तो उसे लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। अगला है हमारा I L seventy eight, इसको आप ध्यान से देख लीजिए, ये है हमारा I L seventy eight.
तो आसमान में उड़ान के दौरान विमानों में ये ईंधन भरता है और ये ईंधन कितने 35 टन तक ये आसमानों में जो हमारे लड़ाकू विमान उड़ते हैं अगर उनमें ईंधन खत्म हो जाए तो भर सकता है। और ये भरने वाला प्रथम भारतीय विमान है, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो आसमान में उड़ान के दौरान विमानों में ईंधन भरने वाला प्रथम विमान कौन सा है? I L seventy eight. ये 35 टन तक ईंधन भर सकता है। और आगरा के सैनिक अड्डे पर इन विमानों को रखने की विशेष व्यवस्था है। कहाँ पर है? आगरा के सैनिक अड्डों पर। आगे हम बात करें काली, तो इसका नाम है भैया काली और ये बहुत ही गजब शस्त्र है। देखिए इसका क्या यूज है, पहले आप इसे देख लीजिए। यह एक शक्तिशाली बीम शस्त्र है, मतलब इसमें से लेजर किरणें निकलती हैं। इसमें कई गीगावाट शक्ति की माइक्रोवेव तरंगें निकलती हैं जो शत्रु के विमानों को इलेक्ट या जो शत्रु के विमानों का इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम जो है ध्वस्त करने में सक्षम होती हैं। तो इसमें कोई भी मिसाइल वगैरह का यूज नहीं होता, केवल केवल माइक्रोवेव तरंगें निकलती हैं जो शत्रु के सब इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम को ध्वस्त कर देता है। तो जब इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम ध्वस्त हो जाएगा तो उसका शस्त्र कार्य करेगा ही नहीं। तो ये ऐसा खतरनाक हमारा जो सैनिक बल शस्त्र है जिसका नाम है काली, ये भी आपको परीक्षा के माध्यम से ध्यान रखना है। इसे बहुत ध्यान से देख लीजिए, नाम है भैया काली। आगे इसी क्रम में पिनाका, तो पिनाका ये भी बहुत शक्तिशाली शस्त्र है। तो पिनाका में देख लीजिए कई सारी मिसाइलें लगी हुई हैं इनमें। तो देखिए यह मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर है, मतलब इसमें एक साथ कई सारे जो है मिसाइलों को छोड़ा जा सकता है। देखो कई सारी मिसाइल लगी हैं और इसका निर्माण ए आर डी आई द्वारा पुणे में हुआ था और DRDO द्वारा इसे थोड़ा सा विकसित जरूर कर लिया गया था। इसके द्वारा 40 सेकंड में ही 100-100 किलोग्राम वजन के एक के बाद एक 12 रॉकेट को छोड़ा जा सकता है। 40 सेकंड के दौरान 40 सेकंड में 12 रॉकेट आप छोड़ सकते हो और इसकी मारक क्षमता 7 किलोमीटर से उनतालीस किलोमीटर तक है, जो कि काफ़ी होती है। तो आप देख पा रहे हो कितने सुंदर सुंदर और कितने शक्तिशाली सैन्य बल के पास हमारे जो शस्त्र हैं वो दिए गए हैं। आगे इसी क्रम में बात करें लक्ष्य, ये है, इसका नाम है लक्ष्य। इसे भी आप देख लीजिए बहुत ध्यान से, कितना खूबसूरत हमारा प्रक्षेपास्त्र है। यह पायलट रहित विमान है, मतलब इसमें कोई पायलट नहीं बैठा होता है और जमीन और हवा पर यह मार करने वाला है। इसका निर्माण DRDO द्वारा किया गया था। यह जेट इंजन से चलता है और 10 बार प्रयोग किया जा सकता है। एक बार में 10 बार इसका यूज हो जाता है और तीनों सेनाओं के लिए ये बहुत उपयोगी है। तीनों सेना ही इसका यूज करती हैं। नाम है इसका लक्ष्य, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। पायलट रहित ये पहला विमान है जिसका नाम है लक्ष्य।
आगे अगला है हमारा निशांत, और निशांत में हम देखते हैं ये पायलट रहित प्रशिक्षण विमान है, ये भी आपको ध्यान रखना है, प्रशिक्षण विमान है और स्वदेशी तकनीक से निर्मित है। इसकी मारक क्षमता 160 किलोमीटर है। ये भी पायलट रहित है, ये भी परीक्षा के माध्यम से इम्पोर्टेंट है। तो दोस्तों इतने सारे आपने प्रक्षेपास्त्र अर्थात सैनिक जो हैं जिन सैन्य बलों को इस्तेमाल करते हैं उनके आपने फोटो देखे यहाँ पर, उनके बारे में जानकारी प्राप्त की। वीडियो अच्छी लगी हो तो उसे लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हो तो उसे सब्सक्राइब जरूर।